Hi guys, मैं गोविंद और आप लोगों का फिर से स्वागत है हमारे इस न्यू ब्लॉग में।
मैं ज्योति।
दोस्तों, हम लोगों की तरफ से आप लोगों को बसंत पंचमी की हार्दिक शुभकामनाएं। और दोस्तों, आप लोगों से पिछली वीडियो में हम बताए थे कि आ, आने वाला वीडियो हम लोगों का बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। और क्यों इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि इस इस वीडियो में हम आप लोगों से शेयर करेंगे अपना love story. और दोस्तों, ये बसंत पंचमी का दिन हम लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल है और क्यों है ये आप लोगों को पता लगेगा आगे वीडियो में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
आपको मिले।
तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हम अपने इस ब्लॉग को। दोस्तों, यही वो बसंत पंचमी है जिसमें हम लोगों का लव जो है वो जिसका स्टार्टअप हुआ था और वो दिन था दो हज़ार सोलह दो हज़ार सोलह सन था और यही बसंत पंचमी का दिन था। दोस्तों, इसके कोचिंग में सरस्वती पूजा का प्रोग्राम हो रहा था और उन इसके जो टीचर थे वो उनका हमसे जान पहचान था। तो उन्होंने हमसे बोला कि मैं पहले भी कोचिंग अपने जहाँ कोचिंग पढ़ता था वहाँ पे प्रोग्राम का सेटिंग मैं ही करता था और उसी स्कूल में वो इसके जो टीचर थे वो पढ़ाते थे। तो उन्होंने बोला हमसे अपने कोचिंग में प्रोग्राम का रिहर्सल कराने के लिए। तो दोस्तों, मैंने मना नहीं किया, मैंने बोला चल चलिए सर ठीक है, मैं आ जाऊंगा। और मैं जब इसके कोचिंग में प्रोग्राम का रिहर्सल कराने पहुंचा तो ये लोग थे। और जब मैं पहला पहला दिन रिहर्सल कराया उसी में हमको ज्योति पसंद आ गई और ज्योति को मैं बार बार देखता था रिहर्सल कराते समय, लेकिन इसको मैं नोटिस करता था कि ये हमको देख रही है कि नहीं देख रही है। तो ये अपना चुपचाप ऐसे <laughs> रिहर्सल करने के बाद चुपचाप ऐसे बैठ जाती थी। उसके बाद दोस्तों ऐसे ही दिन बीतते गए। फिर जब फाइनल रिहर्सल था, सरस्वती पूजा के एक दिन पहले जो फाइनल रिहर्सल था, उसमें मैंने नोटिस किया कि लग रहा है कि ये भी हमको लाइक कर रही है, क्योंकि ये भी उस समय तक ये भी हमको देखने लगी थी और बार बार देखती थी, मैं भी इसको बार बार देखता था। फाइनली दोस्तों, जब जिस दिन सरस्वती पूजा का प्रोग्राम था उस दिन मैं भी गया था और उस प्रोग्राम में मतलब जैसे कि जो <laughs> जो स्टेज था प्रोग्राम का, तो स्टेज के इस किनारे मैं खड़ा था और उस किनारे ज्योति खड़ी थी। तो ऐसे ही मतलब मैं भी इसको देखने लगा और ये मैं देख रहा था कि ये हमको देख रही है कि नहीं, तो ये भी देख देख रही थी। तो मैंने हाँ मतलब ये कम देख रही थी, तो मैंने कुछ इशारा किया तो ये हंस पड़ी।
लेकिन हम उतना नहीं देख रहे थे ना, उतना
तो मैंने सोचा भाई हंसी तो फंसी। तो उसके बाद जब प्रोग्राम का एंड हुआ तो मैंने एक छोटा सा चीट में अपना नंबर लिखा और नंबर लिख के इसको दे दिया। तो दोस्तों प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद मैं घर पहुंचा तो इसके कॉल का इंतज़ार कर रहा था। तो अभी रात में इसका कॉल आया और कॉल आया तो <laughs> तो
वो भी हम खेत में जाके फ़ोन किए थे। हम थे और हमारी चाची की लड़की थी, दोनों आदमी गए थे लोग, क्योंकि घर से बाहर भी हमारे घर में बहुत सारे लोग हैं, पांच पट्टी है, पांचों का घर एकदम सटे सटे है। का जी
हम्म,
अच्छा दे दे।
तो उसके बाद दोस्तों मैंने जब कॉल रिसीव किया तो मैंने इससे मैंने पूछा कि कौन, तो ये बताई कि मैं ज्योति बोल रही हूँ।
हम्म हम्म
फिर उसके बाद दोस्तों हम लोग बात शुरू कर दिए और हम लोगों के बीच उसी दिन से बातचीत शुरू हो गया।
हम्म रुको। हाँ
और दोस्तों ऐसे ही दो तीन महीना हम लोग एक बात किए और बात करने के बाद उसके बाद मेरी बहन का शादी था और मैंने कंपटीशन की तैयारी शुरू कर दी। तो दोस्तों हम लोगों के बीच बातचीत थोड़ा कम हो गया, मैं भी बहुत कम कॉल करता था और ज्योति तो कर। उसके बाद दोस्तों धीरे धीरे मैंने बात कर करना कम कर दिया। उसके बाद दोस्तों मेरे पास टाइम बहुत कम मिलता था ज्योति से बात करने के लिए, और ज्योति को मैं बोला कि भाई अब इतना ज़्यादा हम लोग बात नहीं करेंगे, जब टाइम मिलेगा तो पाँच दस मिनट तक बात कर लेंगे। और उसके बाद ज्योति का कॉल आता था तो मैं थोड़ा सा डिस्टर्ब महसूस करने लगा, तो उसी बात को लेकर थोड़ा सा झगड़ा हो गया। और झगड़ा मैंने ही स्टार्ट किया था क्योंकि मैं ही कुछ बुरा भला बोल दिया इसको, तो ये भी हमसे लड़ने लगी। और दोस्तों झगड़ा मतलब इतना ज़्यादा बढ़ गया कि गुस्सा में ये भी बोल दी कि जाइए हम आपसे बात नहीं करेंगे, और हम भी बोल दिए कि जाओ आज के बाद हम तुम्हारे पास कॉल नहीं करेंगे।
हम्म
तो उसके बाद दोस्तों अगर आप लोगों को थोड़ा सा डिस्टर्ब हो रहा होगा तो प्लीज़ हम लोगों को माफ़ कीजिएगा। तो उसके बाद क्या हुआ दोस्तों कि बाद में हमको रियलाइज़ हुआ कि अरे मैंने क्या बोल दिया। तो फिर मैंने ज्योति के पास कॉल बैक किया तो ज्योति हमारा कॉल उठाई नहीं। और फिर उसके बाद मतलब लगातार मैंने तीन चार दिन तक कॉल किया तो इसका भाई उठा लेता था और इसका भाई उठाते ही रामायण महाभारत सब कुछ <laughs> शुरू कर देता था, गाली बकना शुरू कर देता था। क्योंकि इसको पीछे पहले भी दो तीन बार बात करते हुए पकड़ लिया था तो मेरा नंबर उसको पहचान में आ गया था। और जब मैं कॉल कर कॉल करता था तो लगता था फ़ोन उठा के गाली बकने। तो ऐसे ही फिर मैंने भी बात करना छोड़ दिया, कॉल करना छोड़ दिया। फिर उसके बाद दोस्तों धीरे धीरे दिन बीतते गए और तो दोस्तों मैं गाली सुन सुन के थक गया और उसके बाद मैं कॉल करना बंद कर दिया। और उसके बाद दोस्तों फिर हम लोग कब मिले, कैसे मिले, क्या हुआ, ये अगर आप लोगों को जानना होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसका हम लोग चैप्टर टू कर करके बनाएंगे। और अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, हम अपने इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। और हम हैं राही प्यार के,
मिलेंगे चलते चलते।
फिर मिलेंगे चलते चलते। ज्योति का थोड़ा सा धीमा आवाज़ आ रहा है क्योंकि इसका तबीयत है ख़राब। अभी ये जा रही है, रात बहुत हो चुका है, ये जा रही है आराम करने। चलिए दोस्तों बाय बाय, सी यू, फिर मिलेंगे।